शहर के ढाकी अलाके में पाकिस्तान जिन्दाबाद लिखे पोस्टरों का मामला पुलिस द्वारा सुझा लिया गया है। जानकारी देते हुए SSP पठानकोर्ट सुहेल कासिमीर ने बताया किस वारदात को नितिन गुपता द्वारा रचा गया था जिसे पकड़ कर हिरासत में ले लिया गया है। SSP पठानकोर्ट ने बताया कि रोपी ने इस घटना को इंजाम इसलिए दिया क्यूंकि उसकी गली में पिछले दो महीनों से खड़ी कार को वो हटा ना चाता था। और इसलिए उसने पाकिस्तान जिन्दाबाद लिखे पोस्टर और कार के शीशे तोड़े। कल सुएरे पठानकोर्ट पुलिस नो इंफोर्मेशन मिली सीगी के डाकी रोड बालाजी नगर पठानकोर्ट दे विच कुछ अनपचाते शक्की वेक्तिया ने एक हिमाचल नंबर दी इनो वा गड़ी दे शीशे बनते उदा नुकसान करता नाल दे नाल उनने जाई वकु कुछ तम्की परियां परचेयां ओ शुटते यह इजी परचियां हिगें इना दे विच हिंदी भार्षा्ट दे विच इसे की तर लिख्यासी आज क्या कि ऐसी करीवन सो बंदे हिंदोस्तान दे विच दाकल हो चुके ने उना चो ती बंदे पठानकोर दे विच हैगे ने पाकिस्तान जंदाबाद देनारे उदेते लिखे सीगे सो लोकालिटी देव वसनीक है जदो उना ने ये देखिया ता उत्थे बड़ा धाशत सहम और डर्दा महोल पैदा होया पैनिक क्रियेट होया एरिया देविच ता इदेविच पोल्स ने सब तो पहला जड़ा बंदा जन्हें सूचना देती सीगी नितिन गुपता उदे को लोग पोचकश केती उदे मुदाबिक वो अपने करे सीगा करीबन साढ़े चार वजे स्वेरे उन्हें कुछ आवाज उन्हों आई तब बाहर बैलकनी थे टॉर्च लिके गया जदो उन्हेंने टॉर्च आन करती उन सुठतियां सो ये एक बड़ा गंबीर संस्टिव मैटा सीगा इदे विचे मान्योग डिर्क्टर जन्रल अफ पुलिस दिए बॉर्च दिए बॉर्च दिरेक्शन दी कंप्लाइंस देता है दिस्ट्रिक पुलिस पठान कोट इन आस्सोटिएशन विद रिल्वेंट अगें सब्सक्राइब करें सिगें इदे विच ये गल सामने आई कि जड़ा बंदा जने पुल्स नों इन्फॉर्मेशन दित्ती सीगी नितन गुपता ने ही पूरी वार्दात नों अंजाम देता उन्हें आप ही जड़ी गड़ी दे शीशे बनते उन्हें आप ही जड़ी ये पर सेगी एक नरेश कुमार नामगदे वैक्ति दी गड़ी है कि ता नितन गुपता दा एक शौप उत्ते हैं तो इस करके उन्हों प्रॉब्लम सेगी कि शाप दे मोरे उत्ते इस तरह गड़ी काफी टाइम तो खड़ी सेगी किसी बंदे दी ता इन्हें उस गड़ी नों टो क करना एंड उदा जड़ा मकसद है गड़ी टो होंदा वो मुकमल होगा तो इस गिनूनी साजिश दे तहत ए जड़ा बंदा है नितन गुपता उदे बरखलाफ एफायर दर्ज हुई है एंड ही एस बिन एरेस्टेड इन दे केस थैंक यू जेहन्द